आज के जो हमारे खास मेहमान हैं जो स्कीन के दूसरे हिस्से में आपको दिखाई भी दे रहे हैं अमूमन उनका परिशे लोग यू कराते हैं कि वह इस देश के युवा तबलावादक हैं लेकिन मैं उनके इस परिशे में एक शब्द और जोड़ता हूं और मैं यह कहता हूं की हुआ लेकिन बेहत परिपक को तबलावादक है प्रांशु चतुरलाल प्रांशु जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका नमस्कार थैंक यू सो मच में को यहां पर आमंत्रत करने के इस कंप्लीटली नहीं तो उस परंपरा से करते हैं जिसकी वजह से मैंने परिपक को जोड़ा यानि जो तबला के महान दिगच के लाकारों में शामिल हैं चतुरलाल जी उस परंपरा से शुरू करते हैं तो थोड़ा सा बताईए हमें उस बारे में क्या क्या इंकलकेट किया गया आपके अंदर बच्पन में जो आज आपके साथ ये परिपक को शब्द लोग लगाना शुरू कर चुके हैं जी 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 जैसा कि अब है कि पंडे चतुरलाल जी हमारे देश के बहुत दिगच तबला वादक रहें और उन्हें सो पच्पन में वो पहले तबला वादक थे जो पंडे द्रविशन के जर और और उस्ताद अलिगबर खासाब के साथ उन्हे सबीट का तो मैं उसी शाखा का एक छोटा सा फूल कह सकते हैं और मैं बहुत ही खुश किसमतूं की मैं इस फैमिली में जन्मा और मुझे अपने पिटा जी से शिक्षा लेने का बहुत अच्छा अफसर मिला बच्पन से ही शुरू से ही घर में एक संगीत का माहौल रहा हमेशा से हम दाधाजी की रिकॉर्ड़िंगस सनते रहे हैं बच्पन से और स्टूरेंट्स का आना-जाना रहा तो संगीत तो जिससे कहते हैं कि बच्पन से ही शुरू हो गया था और तीन साल की उमर से उनने मुझे सिखाना शुरू किया और बहुती अलग तरहे कि कोई छोटी-छोटी चीजों से जैसे मुझे गाड़ी का बड़ा शौक था तो कैसे उनने जैसे पहले की गाड़ियों के अंदर आप देखेंगी चार गेर तो संगीत के अंदर तबला के अ भाग है तो वो गेर के थू मुझे धादन दिंदा सिखा देते थे बहुत सारी छोटी-छोटी बाते हैं जो उनने मुझे ऐसी खेल-खेल में सिखा दी बच्चे मेरे बच्पने में जब मैं तीन-चार साल का रहा था तो यह बहुती ब्लेसिंग समझता हूं मैं कि मैं इस फैमिली में तो मैं सब सीख पाया और जब हम संगीत सीखते हैं तो एक अपने आपी जैसे उसकी कुछ तौर तरीके हैं कुछ तहजीव हैं कुछ जो हम तालिम लेते हैं गुरू के प्रती जो सम्मान होता है वो सब बाते सीखी और उन सब चीजों से बहुत फरक मेरा रहार हुजाओ कि मैं कैसे जड़ी जड़ी सीखूं और आगे उसको लेकर जाओं कोशिश करूं बचपन से ही मुझे सब समझाया गया बहुत टेखनिकल चीजे भी मुझे को ने सिखा दी बहुत कम उमर में तो वो सब बहुत अच्छी जर्नी रहा हैं I am really grateful to him कि उनने मुझे सब सिखाया और मुझे इस काबिल बनाया कि मैं आप सब लोगों को सुना सकूँ अपना संगीत आप सब लोग के सामने पेश कर सकूँ अच्छा प्रांशू यह जो भारतिय शास्त्रिय संगीत के रसिक हैं जो उसके चाहने वाले हैं उनका मैं कहूंगा दुर्भाग यह था कि चतुरलाल जी बहुत कम उमर में उनका निधन हो गया वो बहुत लंबा नहीं जिये निशिक तोर पर आपको उनसे सीखने का सवभ कि वह कहानिया कैसी होती थी जी कहानिया किसे तो बच्छपन से हम लोग सुनते आ रहे हैं जैसे इतनी सारी बाते हैं उनका एक तो जब हम लोग संगीत सुनते थे बच्छपन में तो वो इसमें इतनी पावर होती थी मैं यह जैसे आपने रसिकों की बात करी मैं सोचता हूँ कि जब हम एक रिकॉर्डिंग सुनते हैं और जब वो रिकॉर्डिंग आपको रोला दे आपके रॉंटे खड़े कर दे तो जब वो संगीत जो लोग देख रहे होंगे सामने जब वो परफॉर्मेंस चल रहा होगा तो उन पे मतलब क्या मतलब देमस भी सो लखी कि उनने वो सब विटनेस किया एंड उनकी कुछ वीडियो रिकॉर्डिंग्स हैं मैं बहुत खुछ नसीब हूँ कि हम वो देखके बहुत सीखते हैं आज भी कि किस तरह से शो मैंशिप जिसको कहते हैं आज की तारीक में तो वो उनकी जैसे हम लोग जाते हैं विदे करने का तो लोग आज भी रो देते हैं तो पिता जी ने तो इतने सारी सब बाते हैं इतनी सब चीजें हैं दादा जी का जो रियाज रहा है उनका रियाज के दिवाने थे वो ऐसे कि उनने मुझे किससे सुनाएं उस त्राइवल इन उस ताइम पे सब प्रें में ट्राइव करेंगे तो जर्नी में भी उस्टू प्राक्टिस और मेरे दादा जी 4849 में डेली आये तो विदिन स्पैन ऑफ यू नो पतब 4865 में एक्सपायड तो इतने कम टाइम में ऐसा नाम बना लेना उस वक्ते आप आज की जारे कि मुझे से इंस्टाग्राम है फेस्बूक है ट्विटर है कितनी सोशल मीडिया की चीजें हैं जिससे हमको फेम मिल सकता है जल्दी मिलता है आज तो सब यूट्यूब से ही फेमस हो रहे हैं लेकिन उस वक्त पे जब सिर्फ रेडियो हुआ करता था और अगबार था टीवी भी बहुत कम देखते थे वीड़ दोस्तों बहुत कम बनती समाने में ऐसा नाम कर दे न कि दुनिया आज भी उनके काम को अतलब मिस्स करती है और सब न सब चाहने वाले हैं उनके मैं दुनिया के जिस पोने में भी गया कोई न कोई जरूर मुझे ऐसा ठक्रा गया जो मिरे दादा जी को जानता होगा उनका संगीत सुनता होगा आज भी तो वो इत अजबी कुछ अफदारी लोग होते हैं तो वही थे जो बतब कितने कम समय में ऐसा नाम कर गए कि आज तक सब याद करते हैं आप दुनिया के अलग-अलग कोनों की बात कर रहे हैं और मैं जब आपके बारे में पढ़ रहा था तो मुझे बड़ी दिल्चस प्रीज पता चली कि आपने भारत से पहले कालिक्तम विदेश में कर लिया था यह क्या कहानी है जी बिल्कुल बिल्कुल जैसे मेरा कुछ कॉं और दादा जी की आदमी रखा था वो और न्यूयोंक कुछ अट्लैंटा के तरफ भी था तो मेरी पहला प्रोग्राम तो वहीं रहा फिर उसके बाद भारत के अंदर मेरा पहला कॉंसर्ट था उदेपूर के अंदर दो हजार दो हजार तीन में मैंने बजाया गया तो कोशिश करता है हम लोग वगया था लिए तालीम भी बहुत जल्दी सिखा दी गई और जैसे कुछ कहते हैं कि जीन्स में भी को एक बात होती है, तो बहुत जल्दी में को जैसे स्टेज पर कैसे प्रेजेंट करना है, कैसे, I used to be a kid and एक तम कोई घबराहट नहीं कुछ भी और सब इतने बड़े थे को जो में, I am so blessed कि उस्ताद अंजली खासाब और पंडेद हरिपरा चौरस्यर जी और यह सब जब पेरा पहल मैं एक तम बेस्गरी में और मैं कोशिश कर रहा था कि मैं उनकी ताल में कैसे अपने को मिला के बजाओं, तो वो चीज शायद पिता जी ने मेर में गौर करी कि अब यह है तयार और फिर उनने मुझे बहार भेजना थोड़ा शुरू किया और जैसे संगत की जो जैसे आप कैसे बजाए कि तो कुछ चीज आपको बाहर जाके बजा बजा करां तो इसलिए मुझे बहुत बच्पन में मार्केट में इंट्रोड्यूस कर दिया कि उनको लगा कि शायद मैं इस काविल हूं कि अब में को थोड़ा बाहर जाके सीखना शूरू करना ची दिखाए गए हों कि ये पिता जी नहीं दादा जी को बहुत पसंद थे बिल्कुल बिल्कुल मैंने भी आप कहें तो मैं पढंथ करूं कि अभी एक मेरी रिकॉर्डिंग भी है ने बिल्कुल आप पढंथ जी मैं कुछ आपको पढ़कर सुनाता हूं जैसे एक बहुत ही कि वैं आप लोग के सामने पढ़नी कोशिश करता हूं तो यह दो मुई गठ है पहला और अप्री फ्रेस सेम रहता इसके इसका मज़ा लीजी दिन दिन ना ना तो लुट दुट लुट अभी अभी जब आप जिक्र कर रहे थे 2003 के उस कारिक्रम का तो जहां तक मैं अगर सही हूं तो उस आपके कारिक्रम के बाद दरसर बिस्मिल्ला खाँ साब और अमजदरी खाँ साब का इविन्ट था सवाल मेरा यह है कि बाद में अभी आप संगत का जिक्र कर रहे थे आपने जिन कलाकारों के साथ संगत की उनका भारतिये शास्त्री संगीत में बहुत बड़ा नाम है बिरजू महराजजी का नाम ले लीजे आप अमजदरी खाँ साब का नाम ले लीजे घरिप साच चुरसिय सब ही के साथ बजाएं से पहले एक घवराट तो रही थी लेकिन सब बड़े लोग की बड़ी बाते सब इतने गुणी लोग हैं इन लोग इन लोगों इतने प्यार से इसा करना और छ उनके साथ बजा के बहुत सी लेकने बहुत मिला इसे महराज्जी के साथ उनके प्रोडक्शन में मैंने कुछ-कुछ बजाया है कभी-कभी उनके साथ भी मुझे एक-दू बार मौका मिला तो उनके साथ तो च्छटी क्लास सी पिता जी ने भेज दिया था वहां पर कि भई कि तक का तक का अगर तुम्हें कुछ समझा तो महाराच जी के पास जाओ औ सबही लेजेंड्स सबसे पहले मैं हरीप्रास चलस्या जी के साथ पंडी जी के साथ मुझे मौका मिला 2011 में 11 नवेंबर 2011 में मैं के साथ बैठा था और वो एक मेरी जिन्दगी का एक ऐसा मैं गोल्डन मोमेंट कह सकता हूं कि मैं वह बया भी नहीं कर पा रहा हूं कि उस वक मैं क्या महसूस कर रहा था मैं बहुत घबराया भी था और बहुत इस प्रोड़ाम से मुझे इतना कुछ सीखने को मिला और इन सभी के साथ जब हम बैठते हैं तो कैसे उठना बैठना है क्या बजाना है कितना बजाना है कैसे उनको बिना डिस्टर्प करे अपनी बात कहनी है कैसे संगत का क्या तरीका है यह सब इन से बहतर और कोई समझा सकता ही नहीं था मुझे तो आपको लोग प्यार से प्रिंस ऑफ तबला भी कहते हैं तो लगता है कि बहुत बड़ी सबसे जरूरी बात यह है कि इन सभी लोगों ने दादा जी का काम सुना हुआ है कि वो क्या करते हैं तो एक स्ट्रेट कंपारेजन रहता है सब लोग एक्सपेक्टेशन होती है बहुत की बही मैं वही चीज आगे लेकर जा रहा हूं तो इसको मैं सही तरह से तो इस ग्रेट स्ट्रेट और मैं यहीं करना चाहूंगा कि मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कुछ आपकी क्लिप हैं मारे पास जिसमें आप तबला बजा रहें वह किलिप तो मैं दिखा दूँगा लेकिन आप बताइए कि उसमें आप बजा क्या रहें ताकि जो लोग देखें उनको और पर रस आए जी बिल्कुल यह में यह हाली में रिकॉर्ड किया था एक शौक पीस जिसमें दुरुद तीन ताल के अंदर यह पीस है तो फास्ट ले के अंदर फास्ट एम पूक अंदर में तीन ताल के अंदर कुछ कॉंपोजिशन बजाएंगे हैं उसमें अलग अलग घरानों की जिल्कियां देखने को मिलेंगी और उसमें खास चीज यह है कि मेरे दादा जी का एक सोलो एंड करने का एक तरीका जोने एक पैटन बनाया वो मैंने उसमें थोड़ा कोशेश करी है और उसमें थोड़ा सा अप और भी कुछ योगदान दाने कोशेश करी है तो आप लगों ज़रूर सुनेगा आप लोक अच्छा लगए तो क्लिप देख लेते हैं Now I will be presenting few compositions in Dhrutthi Indha. I will be presenting few compositions in Dhrutthi Indha. I will be presenting few compositions in Dhrutthi Indha. I will be presenting few compositions in Dhrutthi Indha. I will be presenting few compositions in Dhrutthi Indha. I will be presenting few compositions in Dhrutthi Indha. I will be presenting few compositions in Dhrutthi Indha. झाल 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 तो जैसा मैंने प्रांशू के परिचाय में शुरू में कहा था कि युवा लोग कहते हैं लेकिन युवा के साथ परिपक भी लगाना चाहिए ये इस क्लिप को देख के आप लोग को समझ में आ गया होगा प्रांशू भी आपने इस क्लिप को दिखाने से पहले बहुत अच्छी बात परिए कि इसमें अलग-अलग घरानों की भी चीजे हैं ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राये रखें इसके अलावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंग और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खासतोर पर ये मुहीम चला रहे हैं जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे